Hello friends, welcome back to my channel. मैं खुशी और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स देखो, इम्पेशंस की कटिंग जो मैंने लगाई थी, इससे बहुत सुंदर फ्लावरिंग अभी शुरू हो गई है और ये पूरी साल भी चलेगी। लेकिन मेरा जो टॉपिक है आज आपके साथ शेयर करने का, ये इम्पेशंस नहीं है, ये हाइब्रिड वाला इम्पेशंस है, तो ये नहीं है मेरा टॉपिक है आज portuleca. तो चलो शुरू करती हूँ वीडियो। फ्रेंड्स मैं खुशी और आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और देखो मेरा आधा काम मेरा ये डॉगी ने कर दिया, ठीक है। ये है portuleca और ये अच्छे से अभी ग्रो करने का बहुत ही अच्छा सीज़न है। अगर अभी आप इसकी कटिंग्स आप लगा देते हो तो आपकी जो जिस भी बकेट पे लगाते हो, हैंगिंग पे लगा सकते हो, ग्राउंड कवर पे लगा सकते हो, पॉट पे भी लगा सकते हो। तो ये सभी अभी अगर लगा देते हो तो अच्छे से आपकी पॉट भी भर जाएगी। समर आते आते आपको फूलों से आपकी बगिया भर जाएगी। तो अब आपके पास अगर इस तरीके की मदर प्लांट है तो इसकी जो मदर प्लांट की जो जितनी भी लेगी इस तरीके की कटिंग्स आप ले सकते हो। तो आप इसको इस तरीके से तोड़ के आप ले लो। मेरा आधा काम तो मेरा डॉगी ने कर दिया, आप देख सकते हो कितनी सारी कटिंग्स मैंने निकाल दी है। और अभी ये जो मदर प्लांट है इसको मैं थोड़ी सी जो खाना दे देती हूँ ताकि न्यूट्रिशन देने से ये प्लांट अच्छे से भर जाएगी, अच्छे से इसको खाना मिल जाएगा और फ्लावरिंग भी अच्छे से होगी। तो ये सारी कटिंग्स मैं अभी लगाती हूँ, लेकिन इसको खाना देने के बाद। तो चलो इसके लिए मैं थोड़ी सी वर्मी कॉम्पोस्ट लेके आती हूँ। देखो ये है वाइट कलर की, तो इससे भी कुछ टाइम मैं ले लूँगी। आप चाहो तो एक कलर की लगा सकते हो, आप चाहो तो मिक्स करके भी लगा सकते हो, तो अच्छा भी लगता है देखने में। तो छोटी छोटी जो स्टेम है वो सभी मैं इसकी ले लूँगी। और बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है, इजीली ये ग्रो हो जाती है और कोई भी देखभाल भी नहीं ज़रूरत होती है। अगर बिगिनर्स हो तो भी लगा सकते हो। तो इन सभी को भी मैं अभी लगा दूँगी। जितने भी मदर प्लांट है सभी को इस तरीके से थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट और गोबर की ये मिश्रण है, इस सबको एक मुट्ठी एक मुट्ठी करके अगर आप अभी दे दो तो आपकी जो प्लांट है अच्छे से हेल्दी और अच्छे से ग्रो भी कर लेगी और बहुत हेल्दी भी हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से आप दे दो। और कोई भी फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं होती है। प्लांट जब ग्रो हो जाएगी तो उसके बाद आप थोड़ी थोड़ी खली का पानी देते रहो, इससे ही आपकी प्लांट अच्छे से ग्रो करेगी। तो फ्रेंड्स देखो मैंने यहाँ एक बोल ले लिया है। अगर आप चाहो तो जो छोटे छोटे कंटेनर है आप हैंगिंग पे भी, बॉटल्स पे भी, कहीं भी आप लगा सकते हो। तो मैं पहले इन सभी को जो है एक बोल पे इस तरीके से मैं लगा दूंगी। मिट्टी आप नॉर्मल gardening सॉइल पे थोड़ी सी बालू मिट्टी मिला के आप लगा दो, अच्छे से ये ग्रो हो जाती है। ठीक है, इस तरीके से।
देखो, बहुत ही इजी है। अभी लगाने का फ़ायदा होगा कि अभी आपकी प्लांट अच्छे से ग्रो करने लगी और आ, समर आते आते पूरी पॉट ही भर जाएगी। और बहुत अच्छे से ये एक भी मिस नहीं होती, सिर्फ़ पानी का ध्यान दो, बहुत ज़्यादा पानी इस पर नहीं चाहिए क्योंकि इसकी स्टेम पे ऑलरेडी पानी है। इस तरीके से आप लगा दो तो आपकी पूरी जो वाइट कलर की भी मैं अभी लगा रही हूँ, इस तरीके से आप इन सभी को लगा दो। मैं बाद में इन सभी को रिपोर्ट कर दूँगी, अलग अलग पॉट पे लगा दूँगी। अभी मेरे पास पॉट नहीं है, इसलिए मैं एक ही बोल पे ही मैं लगा रही हूँ। कुछ इस पे रहेगी और बाकियों को मैं अलग अलग करके पॉट्स पे लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो यही थी और मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए और जल्द से जल्दी ये काम ज़रूर से ही कीजिए। Thank you.